Hi everyone, welcome back to Shraddha Gallery. चलिए बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
हे गाइस, देखिए आज मैंने क्या बनाया है। आज एक सीक्रेट रेसिपी है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये रेसिपी बनने वाली है और इतनी स्वादिष्ट ये रेसिपी बनने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखिए। और जो मैं मसाला बताऊंगी तो कम से कम मसालों में हम बहुत ही अच्छी सब्जी बनाने वाले हैं। और इस मसालेदार सब्जी को मैं इस तवे पे बनाऊंगी तो इसका स्वाद ना सौ गुना बढ़ जाएगा और इतनी टेस्टी लगेगी। हमेशा नॉनस्टिक का पैन ही यूज़ करते हैं, पर एक बार इस तवे पर इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो इसका जो स्वाद है ना बहुत ही बढ़िया आया है और हम मसाले के साथ में ही सब्जी को बनाएंगे। तो चलिए मसाला रेडी कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है मैंने और दो प्याज लिए हैं, चार मैंने नारियल के टुकड़े, थोड़ा सा एक चम्मच सूखा धना है, एक चम्मच जीरा है और पॉपी सीड है, खसखस, और ना मैंने बड़ी इलायची ली है। आप यहाँ पे छोटी इलायची भी डाल सकते हैं। तो मैंने एक बड़ी इलायची और एक छोटी इलायची यहाँ पे डाला है। और इतना अच्छी तरह से आपको फाइन पेस्ट बनाना है, तो थोड़ा पानी डालकर अच्छे से पेस्ट बनाना है। अब यहाँ पे देखिए तवे पर मैंने दो से तीन चम्मच ऑयल डाला है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे जीरा डालेंगे और जो हमने मसाला बनाए थे मसाला यहाँ पे डाल दीजिए। और कम से कम आपको दो से तीन मिनट ये मसाले को पकाना है, क्योंकि ये कच्चा मसाला था, हमने इसको रोस्ट नहीं किए थे। तो देखिए मसाला पक गया है। अब मैं बहुत ही बढ़िया फ्लेवर के लिए यहाँ पे gingergarlicpaste है, अदरक लहसुन, और उसी में मैंने थोड़ा सा हरा धनिया पीसा है, इसलिए इसका कलर हरा आया है। तो देखिए ये हो गया है। अब इस मसाले को भी हम कम से कम एक मिनट बहुत अच्छी तरह से पकाएंगे। अब देखिए यहाँ पे मिर्ची और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। तो मैंने एक चम्मच यहाँ पे मिर्ची पाउडर डाला है। हल्दी भी डालेंगे, हल्दी से ग्रेवी का कलर बहुत ही बढ़िया आता है और टेस्ट भी आता है। एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है। और जिस जार में मैंने मसाला पीसा था ना उसमें थोड़ा चिपक गया था मसाला, तो हम ना थोड़ा सा एक से दो चम्मच वाटर ऐड करेंगे और सारा पानी यहाँ डाल देंगे। अब हम यहाँ पे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर के लिए गरम मसाला यूज़ करेंगे। और ये देखिए है सीक्रेट रेसिपी, यानी मैं आज पनीर की रेसिपी बनाने जा रही हूँ। और पनीर को देखिए मैंने थोड़े बड़े साइज़ में काटा है, तो सारे पनीर को आपको ऐसा इस लोहे के तवे पर बहुत अच्छी तरह से फैला लेना है और कम से कम आपको एक मिनट ही इस पनीर को अभी मसाले के साथ में पकाना है। तो देखिए एक मिनट बाद ये हमारा बन गया है तवा पनीर मसाला, बहुत ही टेस्टी बना है। इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा इस लोहे के तवे पर, बहुत ही अमेजिंग सा इसका टेस्ट आया है। और इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद सबको अगर अच्छी लगती है रेसिपी तो लाइक ज़रूर कर दीजिए फ्रेंड्स, और प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.